लड़कों व लड़कियों में एक आम सवाल है, मुझे कितनी बार हस्त में थुन करना चाहिए? दिन में एक बार, या कई बार, जिन लोगों को यह आदत है, वे शायब पहले से ही जानते हैं कि खुद को सबसे अच्छी तरीके से कैसे खुश करना है, इसे कब करना है, और आत को लगता है कि आप हस्त में थुन कर सकते हैं, यह एक पूरी तरह से स्वस्थ अभ्यास है जिससे कोई समस्या नहीं होती है, चाहे आप हर दिन हिट करें या नहीं, यह आप पर निर्भर करेगा, सब्ता हमें 3-4 बार ठीक है, लेकिन अगर यह एक लग बन गया है तो आपक हस्त में थुन की आवरती व्यक्तियों के बीच भिन होती है, ऐसी ही रोमान चक जानकारी पाने के लिए हमारे वीडियो को लाइक करें, बेल आइकन को प्रेस करें और यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, कुछ पुरुश और महिलाएं हर दिन हस्त में थुन करते ह दूसरे कभी कभार और कुछ कभी महीने में एक बार हस्त में थुन का स्वास्थे पर कोई नकारात्म प्रभाव नहीं पड़ता है, और किशोरावस्था के दौरान लड़कियों और लड़कों को अपने शरीर, सुख और स्वाद के बारे में अधिक जानने के लिए अभी भी फाइदे मंद हो सकता है, एक युवा एक दिन में कई बार हस्त में थुन कर सकता है, और यह अवधी के दौरान है कि वह अपने शरीर और कामुपता का पता लगाता है, ये वह अवधी है जिसके दौरान हस्त में थुन की आवरती आमतोर पर सबसे तीवर होती है, किशो द्वारा हस्तमेथुन का अभ्यास पूरी तरह से सामान्य और स्वस्थ है।